नमस्ते किसंद भाईयों आज बात करने वाले हैं हम फृत की जो टाटा रैलीज कमपणी का एक खरपोतर नाशे गए सबी किसंद भाई इसका इस्तिमाल धान की फसल में करते ही होंगे जब धान की रुपाई करने के बाद बाद तक घंटों के अंदर यानि के तीन दिनों के अंदर हमें इसका इस्तिमाल करना है इस्तिमाल करने से क्या फैटा होगा कि जो भी अगले समय में आने वाली घास होगी या खरपोतर होगी वो नहीं उबने देगा ये खरपोतर नाशे कम से कम इसका कंट्रोल दो महिने का है इसमें जो टेक्निकल है प्रेटिला क्लोर्ट पचास प्रकेशिट जो आपको लेकुड फाम में मिलता है, इसका इस्तमाल हमें रोपाई के तुरंत तिंग दिनों के अंदर इसका हमारी फचल में चड़काव नहीं करना है, चड़काव पर देसमये पानी होनी चाहिए और साथ मिट्टी में अच्छा नहीं होनी चाहिए आप सुपर्व प्रहाइच या नहीं कर सकते दो DAP या यूरिया जैसी SO-P fertilizer को खाथ को अशा इसका कोटिंग या उसको मिला कर ही खाथ के साथ भी डाल सेकते हैं एक खरबोदर अच्छा नहीं उगने देता है यह दान्य के बाद अच्छा मिट्टी के अंदर से कोई भी गास आने वाला है उसको मारने का काम करता है उगने नहीं देता है सिल्काव के बाद कम से कम आठ ये अदस दिनों टप अपनी फसल में पानी अच्छे तरह मिंटन रखना चाहिए कि इसकी किमत की बात करें तो पास्तों रुपए में आपको एक लिटर मिल जाएगा और बैस की बात करें तो पास्ते मिली परतियकर का दोसे धन्यवाद आप जैकिसन चानल पर नए होते हैं डायक शेयर आइख शेयर आइज सब्सक्राइब जरू किजिए अपने जैकिसन जान में को धन्यवाद